नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UPSC Adda247 पे। देखिए, ये काफ़ी अजीब स्टेटमेंट है, I have cancer. इसका मतलब ये होता है कि जो पर्टिकुलर व्यक्ति ये स्टेटमेंट दे रहा है उसको कैंसर की बीमारी है। अब देखिए, यहाँ पर Joe Biden जो अमेरिका के राष्ट्रपति है, इन्होंने ये स्टेटमेंट बोल दिया है और इसकी वजह से इंटरनेट के ऊपर या फिर अमेरिका के न्यूज़ आर्टिकल्स में बहुत बड़ा बवाल हमें देखने को मिला है। यहाँ पे आप इसके बारे में काफ़ी न्यूज़ पढ़ रहे होंगे शायद। ये देखिए, US president Joe Biden I have cancer, इस पर ट्विटर पर काफ़ी बड़ा बवाल हुआ है और बाद में व्हाइट हाउस ने यहाँ पर क्लियरफाई भी किया है, सफाई भी दी है इस स्टेटमेंट के पीछे। तो स्टेटमेंट से जुड़ी हुई सारी जो न्यूज़ है उसको डिस्कस करेंगे। और Joe Biden से वैसे भी देखिए बहुत सी गलतियां होती हैं। Joe Biden जो है 79 इयर्स ओल्ड है, इनकी जो उम्र है वो 79 इयर्स है। मतलब अमेरिका के हिस्ट्री में सबसे उम्रदराज जो राष्ट्रपति है वो माने जाते हैं। और इनकी गलतियां जो है एक तरीके से पीआर स्टंट बन जाती है या जियोपॉलिटिकली काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट बन जाती है। तो सब कुछ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इसे प्रेजेंट करता हूं मैं, मेरा नाम है Saurabh Swami. By the way देखिए, Joe Biden जो है उन्हें कोविड नाइन्टीन भी हो चुका है, इसको लेकर भी काफ़ी न्यूज़ आप शायद देख रहे होंगे। इनको माइल्ड सिम्टम्स हैं और इस उम्र में कोविड नाइन्टीन काफ़ी खतरा बन सकता है, इसी वजह से ये न्यूज़ जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है प्रेजेंट टाइम के ऊपर। और वैसे भी देखिए, अमेरिकी राष्ट्रपति जो हैं जिन Joe Biden, ये भाषण देते समय अक्सर गलतियां करते हैं। मतलब आप हर महीने में जब भी इनका कोई दौरा होता है, कोई सम्मेलन होता है, कोई प्रोग्राम होता है, तब इनका स्टेटमेंट वायरल ज़रूर होता है। बीते दिनों कई बार उनके वीडियोस जो हैं वो हमारे सामने आ चुके हैं जिसमें उन्होंने भाषण देते वक्त बहुत सी गलतियां करी है। लेकिन बाइडेन ने जो बुधवार को कहा है उसको सुनकर बहुत से यूजर्स ये कह मतलब सोचकर डर गए कि ये क्या सच्चाई है या फिर एक मिस्टेक है। अपने भाषण में बाइडेन ने ये दावा किया कि उन्हें कैंसर है और इन्होंने सीधा स्टेटमेंट कहा था, I have a cancer. बाद में इन्होंने उस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया, लेकिन जो मॉरल निकल के आता है स्टेटमेंट का वो यही आता है कि I have a cancer. और बाइडेन जो है दरअसल देखिए, जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए जो ऑफिशियल एक मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट में समरसेट है, उसके पास में जो कोयला बिजली संयंत्र है उसका दौरा कर रहे थे, क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक स्पीच दे रहे थे, तब इन्होंने इस बात को मेंशन किया है। और इसी तरीके से इसका जो पर्टिकुलर वीडियो है वो ट्विटर के ऊपर काफ़ी भयंकर तरीके से वायरल हुआ और लोगों को इस चीज़ की चिंता हुई। और ऐसा कहा कुछ लोगों ने तो कि अमेरिका के इतिहास में इस तरह का एक मिसयूज जो स्टेटमेंट है वो शायद कभी हमें देखने को नहीं मिला है। अब ट्विटर पर बाइडेन के ये जब वीडियो आया तो लोग हैरान हो गए और यूजर्स ने ये पूछा डायरेक्टली कि क्या यह एक बोलने की गलती है या फिर कोई बहुत बड़ा खुलासा है। अब देखिए, वैसे भी Joe Biden कई तरह के स्टेटमेंट देते भी रहते हैं।
अब देखिए, दो स्टेटमेंट आप यहाँ पर जान सकते हैं। रियल क्लियर पॉलिटिक्स एक वेबसाइट है, उसके संस्थापक है टॉम बेवन। इन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि कैंसर मतलब या तो राष्ट्रपति के इतिहास का सबसे बड़ा धमाका है या फिर सबसे बड़ी एक भूल है। मतलब ये जो स्टेटमेंट है इसको राष्ट्रपति के जितने भी स्टेटमेंट है उसकी सबसे बड़ी भूल बताई जा रही है। और यहाँ पर एक बेवली हार्बर्ग नाम से काफ़ी पॉपुलर पर्सनैलिटी है, इन्होंने भी कहा कि यदि ये आपको कैंसर होता है तो किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि हमें कैंसर है, क्योंकि वो आप पर एक पर्टिकुलर जो स्टेटमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा हावी रहने वाला है और आपकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तो इस तरीके से कुछ लोगों ने मजाक उड़ाया है, कुछ लोग इस चीज़ की चिंता में थे कि क्या वास्तव में Joe Biden को कैंसर है और ये कैंसर है तो कौन सा कैंसर है। कई लोग ब्लड कैंसर की बात करने लग गए, कई लोग ब्रेन कैंसर की बात करने लगे। तो देखा जाए तो ट्विटर के ऊपर इस स्टेटमेंट को लेकर काफ़ी बवाल हमें देखने को मिला है। हालांकि Joe Biden के लिए सरप्राइजिंगली बात नहीं है कि कोई स्टेटमेंट ये बोले स्पीच के दौरान और वो वायरल हो जाए, लेकिन चूंकि ये स्टेटमेंट काफ़ी सीरियस है तभी हमें इतना बड़ा बवाल हमें देखने को मिला है, स्पेसिफिकली अमेरिका के अंदर, अमेरिका के न्यूज़ जितने भी आउटलेट हैं और ट्विटर है वहाँ पर। अब देखिए, इनका ये जो कैंसर संबंधी बयान है उस पर व्हाइट हाउस ने सफाई दे दी है। जो सच्चाई है वो क्या है उसे जानना जरूरी है। अब देखिए, यहाँ पर व्हाइट हाउस ने कहा है कि राष्ट्रपति जो है, मतलब जो Joe Biden है, वो त्वचा के कैंसर के इलाज के बारे में बात कर रहे थे, मतलब स्किन कैंसर की जो बात है वो कर रहे थे, जो उन्हें उन्होंने पिछले साल जनवरी में राष्ट्रपति पद संभालने से पहले किया था। मतलब Joe Biden को स्किन कैंसर था, इसको मेलामिन स्किन कैंसर कहा जाता है, जो Joe Biden को था, इसमें छोटे-छोटे जो दाग है त्वचा के ऊपर हो जाते हैं। ऐसा कहा गया बाद में कि ये जो दाग है वो भी हट गए। अब देखिए, जो पूरा स्टेटमेंट है उसको आप यहाँ पर ध्यान से सुन सकते हैं। बिडेन ने तेल रिफाइनियो रिफाइनर जो होते हैं उनसे उत्सर्जन होने वाले नुकसान पर चर्चा करी थी इस पर्टिकुलर स्पीच में। और इस दौरान उन्होंने ये कहा, जहां पर वो रहते थे डेलावेयर, उसमें अपने बचपन के किस्से को याद किया और उन्होंने जिक्र किया कि मेरी माँ हमें चलने के बजाय कार से ले जाती थी, मतलब इनके घर से जहां भी इनको जाना था ये कार का यूज़ जो है करते थे। रीज़न इन्होंने बताया कि कार की खिड़कियों पर फंसे तेल को निकालने के लिए हमें वाइपर का इस्तेमाल करना पड़ता था। मतलब जहां पर ये रहते थे वहां पर तेल रिफाइनरीज काफ़ी ज़्यादा थी, इसकी वजह से पैदल जाने से इनके हार्ट को प्रॉब्लम हो सकती थी या फिर इनके शरीर में ऑयल से संबंधित प्रॉब्लम्स हो सकती थी, इसलिए ये जो फोर व्हीलर है उसका यूज़ कर, किया करते थे। और ये जो तेल के रिफाइनरी से जो पोल्यूशन है वो इतना खतरनाक था कि खिड़कियों में फंसे हुए तेल को निकालने के लिए वाइपर का यूज़ जो है हर बार करना पड़ता था। अब इन्होंने आगे जो बात बोली उसको लेकर काफ़ी बवाल हुआ। इन्होंने आगे ये बोला कि यही कारण है कि मुझे और कई अन्य लोग जहां वहां जो वहां पर रहते थे जिनके साथ मतलब मैं बड़ा हुआ हूं उनको कैंसर है, ये बात इन्होंने कही। So many others people who live there that I grow up with live cancer, मतलब ये काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट है। अब इसके मतलब कई तरीके से निकाले जा सकते हैं, इसी वजह से मिसकंसेप्चुअली आप ये मान सकते हैं कि ये जो स्टेटमेंट है कि I have a cancer, वो स्टेटमेंट काफ़ी बड़े स्केल पर बवाल हुआ कि Joe Biden को कैंसर है। और डेलावेयर में पूरे देश में सबसे ज़्यादा कैंसर की जो दर है वो है, ऐसा इन्होंने ये भी कहा है, जहां पर ये इन्होंने इनका जो बचपन है वो गुजरा है। अब देखिए, वैसे बेसिकली आप ये समझ सकते हैं कि Joe Biden की जो उम्र है वो सेवेंटी नाइन ईयर्स ओल्ड है, अमेरिका के सबसे उम्र दराज प्रेसिडेंट हैं। तो इनकी बहुत सी गलतियां हमें देखने को मिलती है न्यूज़ आर्टिकल्स में। एक गलती आप यहाँ पर और देख सकते हैं, जब अमेरिका यूक्रेन की मदद कर रहा था रशिया यूक्रेन वार के बीच में, तब इन्होंने अपनी ही तारीफ करते हुए ये कहा कह दिया कि अमेरिका डिजर्व्स बेटर, मतलब इनसे बेटर प्रेसिडेंट जो है अमेरिका का कोई ना कोई बन सकता है। इसके बाद में भी ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ। उसके बाद में हाल ही में कुछ दिनों पहले कॉप 26 का सम्मेलन था, जिसमें ये बात कर, मतलब ये जो स्पीच है उसको सुनते सुनते ही सो गए। ये भी काफ़ी वायरल न्यूज़ बनी पूरे अमेरिका में, पूरे ग्लोबली इसकी बहुत बड़े स्केल पर चर्चा हुई। उसके बाद में यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, जब ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के बीच में एक सम्मेलन चल रहा था, तब भी जो स्कॉट मॉरिसन हैं, जो ऑस्ट्रेलिया के प्रेसिडेंट, वो सॉरी प्राइम मिनिस्टर हैं, इनका नाम Joe Biden भूल गए और कई देर तक ये चुप रहे। उसके बाद में इन्होंने पीएम नाम से संबोधित किया और अपनी स्पीच को आगे बढ़ाया। ये भी जो पर्टिकुलर न्यूज़ है वो ऑस्ट्रेलिया में बहुत भयंकर तरीके से वायरल हुई थी। उसके बाद में आप ये भी देख सकते हैं एक स्टेटमेंट इनका, इन्होंने कोरोना के बाद में जो पहली स्पीच दी थी तब इन्होंने एक मेंशन कर दी एक statement, the first lady husband has tested positive for Covid. अब इस बार इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट को लेकर भी काफ़ी बड़े स्केल पर हमें ग्लोबली जो एक तरीके से स्टेटमेंट का मिसयूज है वो देखने को मिला। मतलब उम्र दराज व्यक्ति किस तरीके से बोल सकता है, लोगों ने इसको मजाक में भी लिया। कई देश ने अमेरिका के प्रेसिडेंट Joe Biden को सलाह भी दी कि पहले जो अपना भाषण है उसको पढ़ लिया जाए तो ज़्यादा सही रहता है। और उसके बाद में टेलीप्रॉम्प्टर के ऊपर भी इन्होंने कई तरह के वायरल जो स्टेटमेंट है वो दिए हैं। टेलीप्रॉम्प्टर जहां पर पर्टिकुलर जो लीडर होता है वो उसमें से देखकर अपने भाषण की स्पीच जो है वो देता है। तब वहां पर कुछ डिस्क्लेमर्स भी आते हैं। इन्होंने एक बार स्पीच पढ़ते पढ़ते डिस्क्लेमर भी पढ़ दिए।
तब भी काफ़ी ज़्यादा एक वायरल स्टेटमेंट बना था। अब इसी वजह से कहा जाता है कि Joe Biden के मुंह से ये जो अजीब से जो वर्ड्स हैं वो निकलते रहते हैं, चाहे फिर कोई भी सम्मेलन हो, चाहे कोई भी प्रोग्राम हो, ऐसा हमें बार बार देखने को मिलता है। और ये जो मेलामिन स्किन कैंसर है ये इन्हें था, लेकिन इसका जो पूरा इलाज है वो अब हो चुका है। तो पर्टिकुलर जो न्यूज़ है उसके ऊपर ये जो आप पूरी न्यूज़ है वो आप समझ सकते हैं। साथ ही यदि आप adda247 की जो एप्लीकेशन है या वेबसाइट है वहाँ से कोर्स जो है एनरोल करना चाहते हैं तो आप जो है इस मेथड से कोर्स जो है परचेज कर सकते हैं। ये सेम मेथड जो है आप एप्लीकेशन में भी एप्लीकेबल कर सकते हैं। सबसे पहले आपको adda247 का एप्लीकेशन खोलना है या फिर वेबसाइट खोलनी है जिसमें ऑल कोर्सेज का जो ऑप्शन है आपके सामने आएगा। फिर चाहे आप किसी की भी तैयारी करना चाहते हो, स्पेसिफिकली यदि हम एग्जांपल के लिए बात करें यूपीएससी की आप तैयारी करना चाहते हैं तो यूपीएससी वाले सेक्शन पे आप जब क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपके सामने इस तरीके से UPSC, ESIS, Mahapack, ALC, EFPO, state PCS ऐसे जो कोर्सेज हैं वो आ जाएंगे। जिसमें यदि हम यूपीएससी महापैक की बात करें तो तीन महापैक अवेलेबल हैं प्रेजेंट टाइम पे जिनको आप एनरोल कर सकते हैं। चाहे फिर आप कॉलेज स्टूडेंट हो या फिर आप बिगिनर हो, आप यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो इन महापैक को आप एनरोल कर सकते हैं। और कंप्लीट लाइफ फाउंडेशन बैच जो है वो भी शुरू हो चुका है। तो इस तरीके से देखिए टेस्ट सीरीज, ई बुक सब कुछ अवेलेबल है adda247 एप्लीकेशन पे या फिर वेबसाइट के ऊपर। तो मान लीजिए आपको ये जो कोर्स है, ये जो UPSC CSE का प्रीमियम महापैक है, ये एनरोल करना है, इसको आपको परचेज करना है, तो आप यहाँ पर प्राइस देख सकते हैं। और प्रेजेंट टाइम पे मानसून कार्निवल फेस्टिवल भी चल रहा है जिसमें आप जब रेन जो कूपन कोड है वो यूज़ करेंगे तो आपको 75% का ऑफ मिलेगा। लेकिन रुकिए, आपको ऐसा नहीं करना है। आपको जो करना है वो ये करना है कि जब आप इसको परचेज करेंगे तो यहाँ पर जो एंटर कूपन कोड है इसके ऑप्शन में जाने के बाद में यहाँ पर रेन और एम एन फिफ्टीन जो कूपन कोड है वो तो ऑलरेडी अप्लाइड हो चुके हैं, लेकिन जब आप इसमें Y572 जो कोड है उसे एप्लीकेबल करेंगे तो आपके सामने जो प्राइस आएगी नहीं, वो आएगी 18,859 रुपये। तो आपको डायरेक्ट 77% का जो डिस्काउंट है वो मिल जाएगा। तो 2% डिस्काउंट आपको और मिलेगा यदि आप Y572 जो कोड है उसे यूज़ करते हैं तो। तो इसी तरीके से आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, चाहे बैंक हो, एसएससी हो, यूपीएससी हो, स्टेट पीसीएस हो, यहाँ पर बहुत से कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप जिसको भी एनरोल करना चाहते हैं आप ये जो Y572 जो कोड है उसे यूज़ कर सकते हैं और 77% का डायरेक्ट डिस्काउंट जो है आप पा सकते हैं। और साथ ही adda247 का जो एप्लीकेशन है उसे डाउनलोड करना बिल्कुल भी ना भूलें। और कंप्लीट फाउंडेशन बैच जो है वो भी आपको महापैक में ज़रूर मिलेगा, तो आप इसको भी एनरोल कर सकते हैं। इसकी क्लासेस 29 जून से शुरू हो चुकी है। और सब्सक्राइब कीजिए UPSC Adda247 चैनल को, लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम मिलते रहेंगे। धन्यवाद।